बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साजिद है, आप देखें Technical Rehmani. Welcome to my channel. जैसा कि दोस्तों आपने थंबनेल से ही अंदाज़ा लगा लिया होगा, आज की इस वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं infinix के नए आने वाले स्मार्टफोन s5 Pro की six G B one twenty eight G B. काफ़ी हॉट केक बना हुआ इस वक्त ये पाकिस्तानी मार्केट में। इसके कुछ की फीचर्स की बात करें तो आपको यहाँ पर बैक पर ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल रहा है, जहाँ पर आपको मेन सेंसर 48 मेगापिक्सल का मिल रहा है, जबकि फ्रंट पर भी आपको 40 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिल रहा है, वो भी पॉपअप की सूरत में। इस प्राइस टैग में ये पहला स्मार्टफोन है दोस्तों। यही नहीं, कैमरास के अलावा आपको यहाँ पर डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में मिलने वाला है। तो आज की वीडियो जस्ट एक अनबॉक्सिंग वीडियो है, लेकिन दोस्तों आने वाले चंद दिनों के बाद मैं इसके पर्सनल यूसेज के बाद इसकी डिटेल review वीडियो भी बनाऊंगा, जिसके बाद आप ये डिसाइड कर पाएंगे आपको ये मोबाइल फ़ोन बाय करना चाहिए या नहीं। आज की वीडियो जस्ट एक अनबॉक्सिंग वीडियो होने वाली है, तो ज़्यादा बोर नहीं करता। हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हर आने वाले न्यू मोबाइल की अपडेट मिलती रहे। तो चलें फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारे सामने है infinix s5 Pro का बॉक्स। सामने काफ़ी बड़े साइज़ में लिखा हुआ है s5 Pro, जबकि हमारे पास जो वेरिएंट है वो six G B one twenty eight G B वाला है। अब बॉक्स के साइड्स पर तो कुछ नहीं है, लेकिन बैक पर कुछ डिटेल मेंशन है, काफ़ी बारीक लिखा हुआ है जो कि शायद आपको समझ ना आए। मैं कैमरे के कुछ करीब करता हूँ। जैसे कि यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है 40 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर सेल्फी शूटर मिलने वाला है पॉपअप की सूरत में। बैक पर ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 6.5 इंचज़ का आपको यहाँ पर डिस्प्ले देखने को मिलेगा फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ, जबकि यहाँ पर आपको हीलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर मिलने वाला है और यहाँ पर आपको 10 वाट की फास्ट चार्जिंग भी मिलने वाली है। अब 10 वाट की फास्ट चार्जिंग तो नहीं होती, नॉर्मल चार्जर होता है 10 वाट का, लेकिन infinix इसे कह रहा है कि यहाँ पर आपको 10 वाट की फास्ट चार्जिंग मिल रही है। तो हम इसके Charging Test की भी वीडियो बनाएंगे दोस्तों कि कितनी मिनट में चार्ज हो जाता है। तो चलें अब बॉक्स को ओपन करते हैं, ज़्यादा बोर नहीं करता, काफ़ी टाइम ले लिया आपका। मेरे पास बिलाल भाई जैसा कुछ चाकू तो है नहीं भाई, हम बॉल पॉइंट से ही इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। <clears throat> रैपर उतार लेते हैं। हम्म, ओके ओके, तो लें जी, सबसे पहले हमें अपनी डिवाइस देखने को मिल रही है। बॉक्स से इसको निकालते हैं। यहाँ पर भी कुछ डिटेल हाईलाइट की गई है, जैसे कि 40 मेगापिक्सल का all selfie camera, all triple camera setup. Back पर आपको एक्सो 6.0 मिलने वाला है बेस्ड ऑन एंड्रॉयड 10, यानी आपको यहाँ पर एंड्रॉयड 10 प्री इंस्टॉल मिलेगा, जबकि 6.5 इंचज़ का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ डिस्प्ले। रैपर को उतार लेते हैं, बैक पर भी एक रैपर है।
वाओ, काफ़ी ज़बरदस्त लुक दे रहा है दोस्तों ये। मोबाइल को टर्न ऑन कर लेते हैं और जब तक ये टर्न ऑन होता है हम इसको साइड पर रखते हैं और देखते हैं बॉक्स में हमें और क्या कुछ साथ में मिलता है। ये कुछ स्टिकर्स हैं, अगर आपका मोबाइल फ़ोन ख़राब हो जाता है तो आप इसको रिपेयर के लिए जब देने जाएंगे तो तब ये स्टिकर्स काम आएंगे, तो इनको ज़रा संभाल के रखिएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर एक बुकलेट देखने को मिल रही है, सिम इंजेक्टर टूल है, इसको भी साइड पर रख लेते हैं क्योंकि हमने इसकी सिम सिचुएशन को भी चेक करना है। ओके, यहाँ पर कुछ एक्स क्लब के स्टिकर्स हैं, इसको भी साइड पर रख लेते हैं। एक ये स्क्रीन प्रोटेक्टर है, क्योंकि यहाँ पर आपको प्री इंस्टॉल नहीं मिलने वाला, ये आपको खुद से लगाना पड़ेगा। और साथ में एक अदद सिलिकॉन केस। सिलिकॉन केस की क्वालिटी की बात करें तो एवरेज क्वालिटी है, लेकिन इतनी कुछ खास नहीं है। ऊपर की जानिब कटआउट दिया गया है जो कि आपके पॉपअप सेल्फी कैमरा के लिए इस्तेमाल होगा। बैक पर फिंगरप्रिंट का कटआउट है, तो इसको भी डालकर देखेंगे। फ़िलहाल इसको भी साइड पर रख लेते हैं। आगे देखते हैं बॉक्स में और क्या है। इसके साथ यहाँ पर हमें यूएसबी केबल मिलने वाली है। देखना है कि यूएसबी टाइप सी है या फिर micro USB. No, micro USB आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अब हमें टाइप सी की तरफ जाना चाहिए। काफ़ी सारे ब्रांड्स में हमें अब टाइप सी देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पर माइक्रो यूएसबी है। चार्जर की बात करें तो आपको जैसा कि मैंने बताया यहाँ पर आपको टेन वाट का चार्जर मिलने वाला है। infinix कह रहा है कि ये फास्ट चार्जर है, <laughs> लेकिन हम अपनी वीडियो में ही देख पाएंगे। तो इसको भी साइड पर कर लेते हैं, मोबाइल को टर्न ऑन कर लेते हैं और फिर मिलते हैं। तो दोस्तों हमारा मोबाइल फ़ोन टर्न ऑन हो चुका है। ब्राइटनेस को इसकी फुल कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर हमें डिस्प्ले की हाईलाइट दी गई है कि डिस्प्ले काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। अभी तक मुझे वैसे इसकी ब्राइटनेस लेवल काफ़ी अच्छा लगा है, काफ़ी देखने में प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर रहा है। मोबाइल की बैक भी काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी लग रही है, हालांकि यहाँ पर आपको प्लास्टिक की बिल्ड क्वालिटी मिलने वाली है। बैक भी यहाँ पर प्लास्टिक की है और साइड फ्रेम भी प्लास्टिक का है, जबकि फ्रंट पर यहाँ पर गिलास की कोरिंग की गई है। बैक पर काफ़ी बड़े साइज में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, जहाँ पर 48 मेगापिक्सल का आपको मेन सेंसर, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, जबकि यहाँ पर एक लेंस लगाया गया लो लाइट कंडीशन में आपके लिए काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएगा। इसके साथ फिंगरप्रिंट सेंसर है। मोबाइल के ओवरऑल फिजिकल व्यू की बात करें तो आपको राइट साइड पर वॉल्यूम कीज मिलने वाले हैं, जबकि साथ में पावर बटन, ऊपर की जानिब पॉपअप सेल्फी कैमरा, लेफ्ट की जानिब आपको यहाँ पर सिम ट्रे मिलने वाली है। सिम ट्रे की सिचुएशन को भी चेक कर लेते हैं, हमें यहाँ पर डेडिकेटेड स्लॉट मिलने वाली है या फिर हाइब्रिड। वाह, तो दोस्तों यहाँ पर हमें ट्रिपल स्लॉट मिल रही है, यानी आप अपनी दो सिम और एक एसडी कार्ड को एक साथ इस्तेमाल कर पाएंगे। ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है।
क्योंकि अगर आपके लिए वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज कम पड़ रही है तो आप अपने एस डी कार्ड को इस्तेमाल कर पाएंगे। बॉटम की बात करें तो यहाँ पर स्पीकर्स हैं, माइक्रो यूएसबी का पोर्ट और साथ में थ्री पॉइंट फाइव एम एम का ऑडियो जैक। तो दोस्तों मोबाइल की लुक काफ़ी ज़्यादा प्यारी है, ग्लॉसी लुक दी गई है, काफ़ी अच्छी से फिनिशिंग की गई है। मोबाइल्स की कुछ मेन फीचर्स की बात करें तो आपको यहाँ पर मीडिया टेक का हीलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर मिलने वाला है। अब गेमिंग एक्सपीरियंस कैसा होने वाला है दोस्तों ये तो आप यूज़ करने के बाद ही पता चलेगा, इसलिए आपको कह रहा हूँ दोस्तों ये जस्ट एक अनबॉक्सिंग की वीडियो है। इसकी डिटेल review वीडियो मैं इसको कुछ दिन यूसेज करने के बाद ही बना पाऊँगा, तभी आप लोग डिसाइड कीजिएगा कि आपको ये मोबाइल फ़ोन बाय करना चाहिए या फिर नहीं। मोबाइल के डिस्प्ले की बात करें तो आपको यहाँ पर 6.5 इंचज़ का फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ डिस्प्ले मिल रहा है दोस्तों। यहाँ पर पिक्सल रेजोल्यूशन ten eighty by twenty three forty की है। इस प्राइस टैग में दोस्तों काफ़ी अच्छा डिस्प्ले है। और मज़े की बात दोस्तों ये है, यहाँ पर आपको नॉचलेस डिस्प्ले मिल रहा है, यानी कि फुल व्यू मिलने वाला है। अगर आप इस पर कोई मूवीज़ वगैरह देखते हैं या फिर गेमिंग वगैरह करते हैं तो काफ़ी शानदार एक्सपीरियंस होने वाला है। पर्सनली दोस्तों मुझे नॉचलेस डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा पसंद आते हैं। इवन मुझे जो पंच होल वाला कैमरा है वो भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है, लेकिन यहाँ पर आपको फुल व्यू डिस्प्ले मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर आपको फ्रंट कैमरा जो है वो पॉपअप की सूरत में मिलने वाला है, तो इसलिए यहाँ पर मूवीज़ देखने का एक्सपीरियंस काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। लेकिन देखना ये है कि ये डे लाइट में हमें कितनी अच्छी परफॉर्मेंस दे पाता है। इसके साथ मोबाइल के कैमराज की बात करें तो यहाँ पर बैक पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल रहा है विद 48 मेगापिक्सल के मेन सेंसर के साथ। तो इसकी परफॉर्मेंस को भी देख लेते हैं। यहाँ पर एक पिक्चर क्लिक कर लेता हूँ मैं, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। वैसे मुझे फर्स्ट इंप्रेशंस काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे हैं, काफ़ी डिटेल लेवल ठीक ठाक है। 48 मेगापिक्सल का सेंसर है तो पिक्चर्स भी काफ़ी अच्छे से क्लिक की है। बाकी फ्रंट की बात करें तो यहाँ पर आपको पॉपअप सेल्फी कैमरा मिल रहा है, इसकी भी एक क्वालिटी देख लेते हैं दोस्तों, हमें यहाँ पर कैसा रिजल्ट देखने को मिलेगा। वाह, काफ़ी इंप्रेसिव है। मैं इसके कुछ सैम्पल्स बैक कैमरा के और फ्रंट कैमरा के यहाँ पर डाल दूंगा, आप वो भी चेकआउट कर लीजिएगा। कैमरा क्वालिटी की बात करें तो आप यहाँ पर टेन एटी पी की ही वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, फोर के की रिकॉर्डिंग मौजूद नहीं है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर स्लो मोशन का भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको अल्ट्रा वाइड सेंसर भी नहीं मिलने वाला। अब ये थोड़ा डिसअपॉइंटिंग है दोस्तों, क्योंकि इस प्राइस टैग में हमें एटलीस्ट एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर काफ़ी सारे मोबाइल फ़ोन्स में देखने को मिल चुका है। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको ए आई कैम के साथ साथ ब्यूटी मोड मिलने वाला है, बुके मोड मिलने वाला है, ए आर शॉट मिलने वाला है और इसके साथ साथ पैनोरामा का भी ऑप्शन मौजूद है। फ्रंट के फ्रंट कैमरा की रिकॉर्डिंग की बात करें तो फ्रंट पर भी आप टेन एटी पी की ही वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे, फोर के की रिकॉर्डिंग आपको नहीं मिलने वाली। अब infinix के मुताबिक ये लो लाइट कंडीशन में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे पाएगा, तो इसकी लो लाइट कंडीशन में भी हम परफॉर्मेंस को ज़रूर जांचेंगे। ओवरऑल दोस्तों मोबाइल का साइज़ थोड़ा सा मुझे बड़ा लगा है, लेकिन ग्रिप काफ़ी अच्छी है क्योंकि बैक से इसे कर्व किया गया है, इसलिए आपको ग्रिपिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। वेट की बात करें तो आपको यहाँ पर 194 ग्राम मिलने वाला है। इसके साथ दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन में आपको मीडियाटेक का हीलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर देखने को मिलेगा। अब पी थर्टी फाइव का जो प्रोसेसर है वो फोर्टी एट मेगा के सेंसर को कैसे कंट्रोल करता है ये देखने वाली चीज़ है, क्योंकि इससे पहले हमें मीडियाटेक के हीलियो पी थर्टी फाइव में जो ज़्यादा से ज़्यादा मेगापिक्सल वाले कैमरा मिले हैं वो 16 मेगापिक्सल के थे, लेकिन यहाँ पर दोस्तों 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर देखने को मिल रहा है, जबकि फ्रंट पर भी 40 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है। तो पी थर्टी फाइव के साथ ये कैसी परफॉर्मेंस दे पाता है ये देखने वाली चीज़ है। ओके, तो फिंगरप्रिंट जो है वो एडजस्ट हो चुका है, आईडी बन चुकी है। देखते हैं अब ये कितनी जल्दी हमारा फ़ोन अनलॉक करता है। ओके ओके, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है दोस्तों। जस्ट आपकी जो फिंगर एडजस्ट होने की देर है और आपका मोबाइल फ़ोन अनलॉक हो जाता है। ये देखें, ये देखें, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, काफ़ी इंप्रेसिव है। अब मोबाइल फ़ोन में जो सिक्योरिटी का दूसरा ऑप्शन है यानी कि फेस आईडी के हो, तो उसको भी हम सेट कर लेते हैं और उसको भी देख लेते हैं कितना ज़्यादा फास्ट है। तो दोस्तों फेस अनलॉक भी एडजस्ट हो चुका है, देखते हैं कितनी जल्दी मोबाइल फ़ोन को अनलॉक कर देता है। वाह, क्वाइट फास्ट, काफ़ी जल्दी से वैसे इसने फ़ोन को अनलॉक कर दिया है। एक बार फिर से ट्राई करते हैं। काफ़ी फास्ट है, लेकिन जो कैमरा के ऊपर से नीचे आने जाने की जो टाइमिंग है दोस्तों वो थोड़ी सी ज़्यादा है। तो दोस्तों अब एंड में इस मोबाइल फ़ोन की बैटरी को डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलने वाली है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ी सी कम है। एटलीस्ट यहाँ पर फोर्टी फाइव हंड्रेड एम एच की बैटरी होनी चाहिए थी। जबकि बात करें इसकी फास्ट चार्जिंग की, तो infinix ने यहाँ पर मेंशन किया कि यहाँ पर आपको टेन वाट का फास्ट चार्जर मिल रहा है। जबकि दोस्तों अब तक जो मैंने टेन वाट के चार्जर देखे हैं उनको नॉर्मल चार्जर ही तसव्वुर किया जाता है, लेकिन मैं इसकी चार्जिंग टाइमिंग की एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा जिसमें हम देखेंगे infinix का टेन वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल फ़ोन को कितनी जल्दी चार्ज कर पाता है। तो दोस्तों अगर बात करें इसके डिटेल review वीडियो की, तो मैं इसको एक वीक तक पर्सनली तौर पर यूज़ करूंगा, जिसमें इसकी मैं कैमरा परफॉर्मेंस को चेक करूंगा, बैटरी टाइमिंग को टेस्ट करूंगा, डिस्प्ले क्वालिटी को चेक किया जाएगा। उसके बाद मैं आपको अपने फाइनल ओपिनियन दे पाऊंगा कि आपको ये मोबाइल फ़ोन बाय करना चाहिए या फिर स्किप कर देना चाहिए। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक के साथ साथ share ज़रूर कीजिएगा। जहाँ तक बात इस मोबाइल फ़ोन की प्राइस की है तो इसकी इनवॉइस ट्वेंटी एट थाउजेंड है पाकिस्तानी मार्केट में, लेकिन आपको ये डिस्काउंट के बाद ट्वेंटी सेवन थाउजेंड में बासानी मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थी infinix s5 pro की अनबॉक्सिंग। आपको ये मोबाइल फ़ोन कैसा लगा, आपको इसके फर्स्ट इंप्रेशंस कैसे लगे, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।